आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से केजे क्लासिस के यूटूब चैनल पर थमनेल आपने बिलकुल सही पड़ा हाजी परदा फाश हो गया आज मैं आपको एक ऐसी खबर सुनाने वाला हूँ एक ऐसा सरकुलर इंस्ट्रक्शन दिखाने वाला हूँ जिसके बाद आपकी आखे फटी की फटी रह जाएंगी एक ऐसा सच आपको बताने वाला हूँ जिसकी आपने कलपना भी नहीं की होगी तो चलिए इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ते हैं ठीक है ये इंस्ट्रक्शन क्या कहता है कि भाई आज कल हो गया रहा है कि जब भी कोई वेक्ती GST र उस रजिस्टेशन को एप्रूब करते हैं और कई बार ओफिसर क्या करते हैं चुट्टी पर चले जाते हैं और उस रजिस्टेशन को एप्रूब नहीं करते हैं तो चुट्टी पर जाने से क्या होता है चुट्टी पर जाने से कई बार यह हो जाता है कि वह रजिस्टेशन deemed approved हो जाता है और जैसे ही registration deemed approved हो गया तो officer ने अपना पल्ला जाड़ लिया कि भाई साब इसको registration मैंने नहीं दिया और फिर ऐसे वेक्ति को जो registration मिलता है वो कई जगा पर fake billing का काम भी कर देता है तो अब आप इसमें क्या कहोगे comment box में मुझे लिख कर बताओ आप मुझे बताओ कि क्या आप मेरा इशारा समझे मैं क्या गयाना चारू कई बार होता गया है कि कोई application आई GST officer के पास और उसने last moment पर वो application किसी दूसरे वार्ड में shift कर दी और जब दूसरे वार्ड में गई तो फिर उस पे भी registration दे दिया गया तो यहां पर आपको क्या लग रहा है comment box में लिख कर बताना अगर आप मेरी बात को समझे यह बात मैं नहीं कह रहा भाई यह बात यह circular कह रहा है यह instruction कह रहा है ऐसा पाया गया कहां पर उडिशा के अंदर यह अगर आपको चाहिए तो आपको टेलिग्राम गुरूम पर लिंक दे दूंगा आप इसे पढ़ लेना क्या लिखा हुआ है यहां पर कि भाई फेक बिलिंक का काम बहुत हो रहा है उसे पकड़ने के लिए क्या होता है इन्होंने कहा है कि भाई due diligence नहीं हो रही at the time of grant of registration काई बार जिन लोगों का functional business नहीं है उन्हें भी registration दे दिया जा रहा है और fake invoicing वो issue कर दे रही है तो किस वज़े से हो रहा है due to inaction of the concerned proper officer in charge of registration within the prescribed time as many 1168 but 1168 number of registration applicant have been approved automatically मसलब की भाई साढ़े 1100 लोगों को ठीक है ना registration की application automatically approve हो गई क्योंकि time निकल गया था deemed approved हो गई ठीक है ना कौन से financial year में 22-23 में और जब इन deemed approved application को पकड़ा गया चेक किया गया ठीक है ना इस में से 120 लगबाग 10% application ऐसी थी जो की fake थी तो भाई यह deemed approved कैसे उनने registration मिलिया और कह दिया कि जाओ कर लो billing तुम भी दिल खोल कर कर कल को हमारे उपर कुछ आएगा तो हम कह देगे बाई साब आए हमने तो दिया इनी registration ठीक है ना तो यहां पर आपको इस चीज का ध्यान दखना है ऐसा हुआ क्यों ठीक है ना क्योंकि जो प्रोपर officer थे व लोटल हमें कह दियता है कि लास्ट पर फाइल मत करो तुरी जल्दी फाइल कर लो रश हो जादा तुम क्यों करते हो लास्ट पर भाई ठीक है ना कमेंट बोक्स में लिखकर बताओ यह लोग भी लास्ट पर काम करते हैं नहीं करते इट है इस अपना के दूसरे सर्कल को लास्ट गंटे में दे देते हैं कि वाई सब यह तो मेरा है नहीं विच एड़ अप्रूब तो इस डीमड अप्रूवल का नुकसान डिपार्टमेंट को नहीं हो रहा है इनका नुकसान उन्हें हो रहा है कि जो लोग फेक बिलिंग ठीक है ले लेते ठीक है ना उसके बात इसमें जैनम लोग भी कई बार फर्ज जाते क्योंकि भाई जनम तो कहां से हुआ रजिस्टेशन से हुआ और रजिस्टेशन किसने दिया डिपार्टमेंट ने तिया अब डिपार्टमेंट कहे रहा भाई ओफिसर करा मैंने तो दिया निए यह तो अपने आप प्रूव हो लुप यह वह लिप पर चले जाता है कि अपर को अपना ट्रांसफर भी नहीं करता इसी वज़े से हुआ इसी वज़े से वह ब्रूब हो जाती है समझ्हें आ तो इन्होंने क्या बोला कि यह तो बड़ी गलत बात है जो ओफिसर्स लोग कर रहे है यह सारे नहीं करते एक दो परसेंट ऐसा होता है मैं सब की बात नहीं कर रहा है तो यहां पर लिखावा है कि बाई टाइमली एक्शन लेना है प्रोपर ओफिसर को किस किस चीज में एक्जामिनेशन ओफ इन्फोर्मेशन और डोकुमेंट्स टीक है जिससे की वह फेक रजिस्टेशन वालों को पकड़ता है अब इन्होंने का अब ऐसा करो ना रजिस्टेशन से पहले ही कुछ काम कर लो प्री रजिस्टेशन स्टेज पर ही पहले तो आप यह देखो कि जब भी कोई नई एप्लिकेशन आए तो वहां पर कभी भी ऐसा ना हो कि वह डीम्ड अप्रूवड हो जाए समय रहते ही उसकी जाज कर लो और अ अब कर लोंगो ऑफिसर से वांगो क्योंकि कहीं ना कहीं एपिसर की गलती है समझै और उसके बाद इन्होंने क्या लिका है कि जो लोग ओटीपी पर नहीं जाते हैं टीक है ना जो ओटीपी बेस्ट पर रेजिस्टेशन नहीं लेते हैं तो उनकी फिजीकल वेरिफिकेशन जरूर करा दो, समझा गई बात, तो physical verification उसकी होगी, और अगर आपको लगता है कि वो OTP पेस भी चला गया, लेकिन हमें doubt हो रहा है, तो भाई दुबारा इसकी physical verification करा दो, कोई दिक्कत थोड़ी है, rule में लिखा हुआ है, फिर इसके बाद क्या लिखा हुआ है, कि भाई आप यहां पर जड़ा check कर लो, ठीक है न, आप यहां पर check कर लो, कि भाई यह registration इसका सही है या नहीं है, और अगर सही नहीं है, तो registration के बाद, post registration stage पर, तब आप तब जा के physical verification करा लो, अब भी तो करा रहे हो, तभी करा लो, और अगर आपको लगता है कि सही नहीं है, तो आप क में back date से उसका registration cancel कर दो, अब होगा क्या, जब व्यक्ति का registration cancel होगा, तो व्यक्ति क्या करेगा, दुबारा apply करेगा, तो यह revocation डालेगा, ना तो उसे revocation दो, ना उसका नया registration, तो जब तक क्या पूरे satisfy, ना हो जाओ, तो भाई यह, अगर इस, आपको देख रहे हो, इस instruction को पढ़ रहे हो, अगर यह, पूरे इंडिया में applicable हो जाए, तो comment box में लिख कर बताओ, मज़े आ जाएगा, नहीं आ जाएगा, हाँ सर मज़े आ जाएगा, लेकिन, यहाँ पर, जो एक hint मिल निकल कर आ रहा है, उस hint में यह निकल कर आ रहा है, कि कहीं ना कहीं, GST officer are also responsible, सारे क आगी बात नहीं कर रहा है, जो ऐसा करते हैं, तो भाई मेरी आज जोड़ के request हैं उनसे, अब भाई ऐसा मत करो, अगर तुम्हें लग रहा है, तो ऐसे वेक्तियों को registration मत दो, नहीं, तो यह समाज में आगे गंदगिया फैलाते हैं, आपका क्या विचार है, comment box में लिख कर बताओ, और अगर इस तरह के सारे section पढ़ने हैं आपको, तो आप हमारा full course ले सकते हैं, जिस पर की अभी discount चल रहा है, तो discount क्या चल ला है, हमारी team से contact करो, और अगर आप चाते हो, इसका analysis करना हमारी magazine में, तो हमारी जून महीने की magazine है, उसमें इसका analyze कर देंगे, अगर magazine expire हो गई है, या भी तक नहीं लिए, तो इस number पर call करके लिलो, वीडियो कैसी लगी, comment box में लिख कर बताना, इस वीडियो को देखने के लिए, धेर सारा प्यार देने के लिए, आपका दिल से धन्यवाद, thank you for watching.